Hello dear friends, मैं सुमन और स्वागत करती हूँ आपका अपने चैनल Aapki saheli Suman में। आज की इस वीडियो में हम कुछ खास सिम्टम पर बात करेंगे। जो महिलाएं pregnancy के लिए कोशिश कर रही होती हैं उनमें से कुछ महिलाओं को ये सिम्टम अपीयर होती हैं। वो उन्हें pregnancy के सिम्टम समझ रही होती हैं और pregnancy के सिम्टम समझ के इंतज़ार करती रहती हैं और अपना टाइम वेस्ट करते हैं। वो इंतज़ार करती हैं कि ये सिम्टम pregnancy की है तो शायद प्रेगनेंसी टेस्ट पॉजिटिव आ जाए। फिर टेस्ट करती हैं, टेस्ट नेगेटिव आता है। फिर वेट करती है कि शायद और वेट करने से प्रेगनेंसी टेस्ट पॉजिटिव आ जाए, फिर टेस्ट करती हैं, नेगेटिव आता है और इसी इंतज़ार में उनको पीरियड्स आ जाते हैं और फिर वो मायूसी का शिकार हो जाती है, डिप्रेशन में जाने लगती हैं, हार्मोन्स उनके डिस्टर्ब हो जाते हैं और pregnancy कंसीव करने में और भी ज़्यादा प्रॉब्लम पेश आती है। तो एक्चुअली वो सिम्टम pregnancy की थी ही नहीं, फिर किस चीज़ की थी ये भी बताती हूँ। तो चलिए बिना देरी किए वीडियो शुरू कर लेते हैं। तो false pregnancy symptom या fake Pregnancy symptom की बात कर रहे हैं। ऐसे सिम्टम्स जो pregnancy से मिलती जुलती तो होती है लेकिन एक्चुअली pregnancy की नहीं होती। किन महिलाओं में ये सिम्टम आती है और कौन सी होती है ये सिम्टम और आपको करना क्या है, सबसे पहले ये जान लें कि pregnancy की ये फॉल्स सिम्टम्स संकेत, fake Pregnancy symptoms कौन कौन सी होती हैं। इनमें पहली सिम्टम होती है आपके ब्रेस्ट के अंदर टेंडरनेस महसूस होना, ब्रेस्ट का थोड़ा सा बढ़ जाना, स्वेलन हो जाना और ब्रेस्ट के अंदर आपको दर्द का एहसास होना। फिर आपके पेट का फूलना, आपके पीरियड्स का मिस होना, आपका वजन थोड़ा बढ़ जाना, वेट गेन जिसको आप कह सकती हैं, आपको नोजिया वॉमिटिंग यानी कि उल्टी मतली जैसी शिकायत होना, पीरियड्स डेट आने से पहले आपको फूड क्रेविंग होना या फूड अवर्सन होना यानी कि कोई ख़ास चीज़ खाने का आपका बहुत ज़्यादा मन करना और कुछ खास चीज़ों से आपको नफरत हो जाना, खाने को मन ना करना, आपकी बच्चेदानी के अंदर आपको बच्चे जैसी मूवमेंट महसूस करना, हरकत महसूस करना। तो ये जो सारी सिम्टम होती है एक्चुअली ये pregnancy रुकने पर भी इस तरह की सिम्टम आती है। फ़र्क क्या है ये भी आगे बताऊंगी। लेकिन कुछ महिलाओं में ये सिम्टम तो आती है लेकिन pregnancy नहीं होती और वो वेट करती हैं कि प्रेगनेंसी टेस्ट पॉजिटिव आ जाए लेकिन पीरियड्स आ जाते हैं और मायूसी और नाउम्मीदी छा जाती है। तो क्यों आती है ये सिम्टम, fake Pregnancy symptoms, अगर pregnancy नहीं है तो फिर ऐसा क्यों होता है? अब यहाँ पे ये भी जान लें कि इस कंडीशन को हम मेडिकल के अंदर क्या कहते हैं कि जब आपको लगता है कि इस महीने आपको pregnancy है, pregnancy जैसी सिम्टम है, लेकिन एक्चुअली pregnancy नहीं होती, इस कंडीशन को मेडिकल के अंदर Pseudocyesis कहते हैं या phantom pregnancy का नाम भी इसको दिया जाता है। 16 साल से लेकर उनतालीस साल के बीच में जो महिलाएं हैं वो ज़्यादा इसका शिकार होती हैं। अब इसकी वजह क्या है, आपको ऐसा क्यों महसूस होता है, ये pregnancy जैसी सिम्टम क्यों आती है अगर pregnancy नहीं है?
तो इसकी कुछ वजह तो साइकोलॉजिकल होती है, यानी कि ऐसी महिलाएं जिनके अंदर बहुत ज़्यादा स्ट्रांग डिज़ायर हो pregnancy कंसीव करने की, यानी कि वो बहुत ज़्यादा जिज्ञासा रखती है कि उनको pregnancy ठहर जाए, बहुत टाइम से pregnancy के लिए कोशिश कर रही हैं, या ऐसी महिलाएं जो pregnancy के बारे में, pregnancy ठहर जाने के बारे में बहुत ज़्यादा ओवर थिंकिंग करती हैं, या ऐसी महिलाएं जिनके मल्टीपल मिसकैरेजेस हो चुके हैं, बच्चा जिनका ख़राब हो चुका है जिसकी वजह से वो डिप्रेशन में जा चुकी हैं, या आप इनफर्टाइल है, बहुत टाइम से कोशिश कर रही हैं pregnancy कंसीव करने के लिए लेकिन pregnancy ठहर ही नहीं रही, तो इन सारी कंडीशन के अंदर pregnancy की फॉल्स सिम्टम, pregnancy की झूठी सिम्टम आपके अंदर पीरियड डेट मिस होने से पहले शो हो सकते हैं। अब ये तो थे साइकोलॉजिकल रीज़न, इसके अलावा कुछ फिजिकल रीज़न भी हो सकते हैं, कुछ ऐसी चीज़ें जो एक्चुअली आपके अंदर मौजूद होती है, कुछ ऐसी बीमारियां जो आपके अंदर मौजूद होती है जिनकी वजह से आपको pregnancy जैसी सिम्टम तो आती है लेकिन pregnancy नहीं होती उनके अंदर। कौन कौन सी चीज़ें शामिल हैं उनमें पहली और इम्पॉर्टेंट चीज़ है हार्मोनल इम्बैलेंस। अगर महिला के हार्मोन ख़राब है, एस्ट्रोजन प्रोजेस्टेरोन का बैलेंस डिस्टर्ब है, या एक और बहुत ही इम्पॉर्टेंट हार्मोन है थायराइड के हार्मोन, जिसकी वजह से आप हाइपोथायराइडिज्म में भी जा सकते हैं, तो इन हार्मोनल इम्बैलेंस की वजह से भी आपको pregnancy जैसे सिम्टम आ सकते हैं। फिर अगर महिला की ओवरी के अंदर सिस्ट बनी हुई है, ट्यूमर है, बच्चेदानी के अंदर रसोलियाँ है, कैंसर की कोई शिकायत है, तो ऐसी कंडीशन में भी pregnancy जैसे सिम्टम आपको आ सकते हैं, आपके पीरियड की डेट मिस हो सकती है। अब दूसरी जो चीज़ हार्मोनल इम्बैलेंस के अलावा अगर आपको क्रैम्पिंग हो रही है अपनी बेली के अंदर, लोअर बेली के अंदर पीरियड डेट से जस्ट पहले, और आप इसको समझ रहे हैं कि शायद इम्प्लांटेशन का दर्द है, pregnancy रुकने का दर्द है, जो अक्सर आपने वीडियोस में देखा होगा, लेकिन हर पेट दर्द pregnancy रुकने का दर्द नहीं होता। हो सकता है कि आपके पेट के अंदर कोई और प्रॉब्लम है, आपको गैस हो सकती है, आपको कॉन्स्टिपेशन हो सकते हैं। अगर आपको बार बार यूरिन आता है तो ये भी गर्भ ठहरने की एक सिम्टम मानी जाती है, लेकिन कुछ और चीज़ों को भी दिमाग में रखें। हो सकता है जो बार बार आपको यूरिन पेशाब आ रहा है, आपकी शुगर ना हो, डायबिटीज़ को एक्सक्लूड करवाएं, या आपको यूटीआई ना हो, यानी आपके पेशाब की नालियों का इन्फेक्शन ना हो। और कुछ महिलाओं में अगर पेट में गैस दर्द जैसी शिकायत होती है या बार बार पेशाब आता है तो टेंशन डिप्रेशन अगर आपको हो तो कुछ महिलाओं को टेंशन के अंदर, डिप्रेशन के अंदर पेट खराब हो जाता है, तो बार बार यूरिन भी आता है, इस चीज़ को भी आपको मद्देनज़र रखना है। और फिर अगर आपके पीरियड्स की डेट मिस हो गई है, पीरियड्स मिस हो गए हैं, तो ज़रूरी तो नहीं है कि आपको pregnancy ही ठहरी हो, इसकी वजह से आपके पीरियड्स की डेट मिस हुई है। आप कुछ और चीज़ों पर भी ध्यान दे सकते हैं, बल्कि ध्यान देना चाहिए कि आपने इस महीने कोई हैवी फिजिकल एक्टिविटी तो नहीं की, आपने बहुत ज़्यादा हार्ड एक्सरसाइज जिम तो ज्वाइन नहीं किया, आपने एकदम से अपना वजन तो नहीं बढ़ाया या एकदम से आपको मोटापा तो नहीं आ गया, या आपको ये भी जानना चाहिए कि इस महीने आपको पीरियड की डेट नहीं आई, क्या आपके घर में कोई टेंशन थी, क्या कोई फंक्शन था, क्या कोई और प्रॉब्लम थी जिसकी वजह से आपका स्लीप साइकिल है, नींद का साइकिल है वो भी डिस्टर्ब हो रहा हो, तो इसकी वजह से भी आपका साइकिल डिस्टर्ब भी हो सकता है, लेट भी हो सकता है। अब आपको करना क्या है, अगर पीरियड डेट गुजरने से पहले आपको इस तरह की pregnancy जैसी सिम्टम आ रही है तो आपको ध्यान देना है कि ऐसा पहली बार ही हुआ है या हर बार ऐसा ही होता है। अगर हर बार ऐसा होता है तो बाकी चीज़ों पर ध्यान दें pregnancy को छोड़ के। अगर पहले ठीक होता था सारा कुछ, इस बार ये चेंजेस आपको अपने अंदर महसूस हो रहे हैं तो आप सोच सकते हैं कि हो सकता है कि pregnancy हो। फिर अगर आपके पीरियड्स की डेट मिस हुई है तो आपको ये भी देखना है कि आपके जो प्रीवियस साइकिल थे वो किस तरह रहते थे, क्या आपको पहले 28 दिन के बाद या फिर 30 दिन के बाद फिक्स डेट पे साइकिल आ जाता था, या कभी ऐसा भी होता था कि 5 से 7 दिन पहले आ गए पीरियड्स या फिर 5 से 7 दिन में बाद में आए। तो इस बार अगर डिले हो रहे हैं तो क्या पहले भी ऐसे होते थे, इस चीज़ को भी आपको दिमाग के अंदर रखना है। लेकिन आपको कंफर्म कैसे करना है उसके लिए सिंपली तीन टेस्ट हैं। आप कैसे डिफ्रेंशिएट करेगी कि ये आपकी एक्चुअल pregnancy है कि phantom pregnancy है, उसके लिए तीन कंफर्मेटिव टेस्ट है। पहला टेस्ट है यूरिन pregnancy टेस्ट, सही pregnancy अगर होगी तो पॉजिटिव आएगा। फिर दूसरा टेस्ट होता है बीटा एचसीजी, ये टेस्ट आपका ब्लड सैंपल लेके लैब के अंदर आप करवा सकते हैं। और तीसरा इंपॉर्टेंट टेस्ट है अल्ट्रासाउंड, जो आप डॉक्टर के पास जाके करवाते हैं। इससे पता चल जाता है कि आपकी बेली के अंदर बच्चा है कि नहीं। तो फ्रेंड्स बस यही था आज का वीडियो। I hopefully मेरा आज का वीडियो आप लोगों के लिए यूजफुल रहेगा। सो मिलते हो नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।